Hello students, welcome back to our channel Agri Mantra, changing the way of thinking. मेरा नाम है श्रुतिका। आज का हमारा टॉपिक है वर्टिब्रेट पेस्ट इन एग्रीकल्चर। इसके पहले हमने एंटोमोलॉजी रिलेटेड फाइव टॉपिक्स कवर किए थे। जो भी स्टूडेंट्स ने नहीं देखा है तो जाके देखिए। एंड सेशन को स्टार्ट करने से पहले सभी स्टूडेंट जल्दी जल्दी सेशन को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए एंड आपका कोई भी डाउट हो तो मुझे चैट चैट बॉक्स में पूछिए। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले what are vertebrate pest, ठीक है। वर्टिब्रेट पेस्ट की पहले डेफिनेशन देखते हैं। तो it is defined as any vertebrates introduced or native, domestic or feral that periodically or consistently has an adverse effect on human health and well-being or conflicts in some significant way with human activities or interest. तो वर्टिब्रेट पेस्ट ऐसे वर्टिब्रेट्स होते हैं जो इंट्रोड्यूस्ड हो या नेटिव हो, डोमेस्टिक हो या वाइल्ड हो, पीरियोडिकली या कंसिस्टेंटली जो है वो डैमेज कॉज करती हो ह्यूमंस या फिर ह्यूमन से रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ है उसको, ठीक है। तो ये होते हैं वर्टिब्रेट पेस्ट। वर्टिब्रेट पेस्ट को इजीली समझने समझते हैं अभी। वर्टिब्रेट एंड पेस्ट ये दो अलग अलग वर्ड हैं। तो सबसे पहले वर्टिब्रेट्स, तो वर्टिब्रेट्स का मतलब ये होता है कि जो एनिमल्स जिनके बॉडी में वर्टिब्रल कॉलम या फिर स्पाइनल कॉर्ड या फिर बैकबोन, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड, बैकबोन या फिर वर्टिब्रल कॉलम जिसको हिंदी में रीढ़ की हड्डी भी कहते हैं, ये प्रेजेंट होता है, ठीक है, तो वो होता है वर्टिब्रेट्स। तो वो ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं वर्टिब्रेट्स। तो स्पाइनल कॉर्ड, बैकबोन या वर्टिब्रल कॉलम तीनों एक ही है। तो यहाँ पे लिखा भी आप देख सकते हैं, Vertebrate pest are those animal which possess spinal cord और बैकबोन, ठीक है। तो ये होते हैं वर्टिब्रेट पेस्ट। उसके बाद जो है पेस्ट, तो वर्टिब्रेट्स का समझ में आ गया ना कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो स्पाइनल कॉर्ड्स या फिर बैकबोन होता है। तो पेस्ट का मतलब क्या होता है, any animal or plant which has harmful effect on humans, their food or their living condition. तो पेस्ट का मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जिन जो हार्मफुल जो हार्मफुल इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं ह्यूमंस पे या फिर ह्यूमंस के रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ है उस पर, तो ये होता है पेस्ट। तो वर्टिब्रेट पेस्ट का मतलब क्या हुआ कि ऐसे वर्टिब्रेट्स जो ह्यूमंस या फिर ह्यूमन से रिलेटेड एक्टिविटीज़ पे कुछ इफेक्ट कॉज कर रहे हैं, ठीक है, हार्मफुल इफेक्ट कॉज कर रहे हैं, तो वो होते हैं वर्टिब्रेट पेस्ट। तो vertebrate pest cause considerable damage to environment, agriculture and biodiversity apart from transmitting disease. तो डिसीज ट्रांसमिशन के अलावा वर्टिब्रेट पेस्ट जो है एनवायरनमेंट, एग्रीकल्चर एंड बायोडाइवर्सिटी को भी डैमेज करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है वर्टिब्रेट पेस्ट जो है इनमें कौन कौन सी कैटेगरीज आती है। वर्टिब्रेट पेस्ट इंक्लूड, सबसे पहला है रोडेंट्स, उसके बाद है birds, primates, ungulates and lagomorphs, ठीक है। There are five categories.
तो सबसे पहले देखते हैं रोडेंट्स। रोडेंट्स सबको पता है, चूहे या फिर गिलहरी, रैट्स, स्क्विरल्स, ये जो है ये आते हैं। रैट्स, स्क्विरल्स, बंडीकोट्स, जर्बिल्स, प्रोक्यूपाइन, ये सारे आते हैं रोडेंट्स। अभी कुछ स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन आ सकता है कि मैम रैबिट्स जो है वो रोडेंट्स में नहीं आते क्या? तो रैबिट्स जो है वो रोडेंट्स में नहीं आते, वो क्यों नहीं आते वो हम आगे देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं रोडेंट्स को। तो रोडेंट्स ये जो है they are cunning and clever animal, बहुत चालाक होते हैं। Some of them feed on grains, some burrow the land and floors near the buildings and some contaminate food stuff with urine, hairs and their excreta. तो जो रोडेंट्स हैं कुछ क्या करते हैं ग्रेन्स पे फीड करते हैं, कुछ जो है लैंड को बरो करते हैं फील्ड में या फिर कोई बिल्डिंग्स के पास। कुछ जो होते हैं रोडेंट्स वो फूड को कंटेमिनेट करते हैं यूरिन से, हेयर से या फिर एक्सक्रीटा से, ठीक है। तो रोडेंट्स में सबसे पहला जो है porcupine, Indian porcupine Hystrix indica, ठीक है। जो भी स्टूडेंट्स को नहीं पता है कि प्रोक्यूपाइन कैसा दिखता है तो आप फिगर से देख के समझ सकते हैं, आपको याद याद आ सकता है कि प्रोक्यूपाइन कैसा दिखता है। तो इंडियन प्रोक्यूपाइन जो है Hystrix indica cause damage to field crop by digging them up. It also debarks and girdles at the base of young trees in plantations and regeneration areas, which results in outright killing of plants. They also cut and devour the roots of seedlings, saplings and transplants. तो प्रोक्यूपाइंस जो होते हैं ये क्या करते हैं, फील्ड क्रॉप्स को डिग कर देते हैं। मतलब जैसे फील्ड है वहाँ पे स्टैंडिंग क्रॉप है तो ये इन अगर प्रोक्यूपाइंस चले गए फील्ड में तो वो डिग कर देते हैं, तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, अपरूटिंग हो जाती है, ठीक है, क्रॉप्स की। फिर प्लांटेशन या फिर जो रीजनरेशन एरियाज होती है वहाँ पे भी ये क्या करते हैं कि डायरेक्ट प्लांट्स को किल कर देते हैं, प्लांट्स को जो स्टेम से अलग कर देते हैं या फिर जो सीडलिंग सैपलिंग्स या फिर ट्रांसप्लांटेड होते हैं उसको उखाड़ देते हैं, ठीक है। तो ये होते हैं प्रोक्यूपाइंस। उसके बाद जो है स्क्विरल्स, स्क्विरल सबको पता है गिलहरी, ठीक है। तो स्क्विरल्स ये क्या करती है, डैमेज करती है एग्रीकल्चरल फील्ड और प्लांटेशन में। They have been observed damaging maize crops and young seedlings in nurseries. It is nocturnal in habit and feeds primarily on fruits and nuts of various crops. तो वेरियस फ्रूट क्रॉप्स या फिर नट क्रॉप्स पे जनरली फीड करती है स्क्विरल्स, ठीक है। ये थे स्क्विरल्स। उसके बाद जो है रैट्स एंड माइस। तो रैट्स एंड माइस सबको पता है, रैट्स एंड माइस तो सबको पता है, चूहे। तो रैट्स क्या करते हैं, ये severe damage crop, severe damage cause करते हैं क्रॉप्स को भी और डोमेस्टिक कमोडिटीज़ को भी, घर में भी या फिर जो डोमेस्टिक कमोडिटी उसको और क्रॉप्स को भी डैमेज करते हैं। तो several disease, several types of diseases to be known are transmitted by rats. तो बहुत से ऐसी डिसीजेज भी जो होती है जो रैट्स ट्रांसमिट करते हैं। Besides consuming considerable amount of food they contaminate such much more by urine, faeces and hairs. तो क्या होता है कि ये खाते तो है, ठीक है, फूड स्टफ खाते हैं उससे ज़्यादा ये डैमेज करके रखते हैं, मतलब कंटेमिनेट करते हैं हेयर से, यूरिन से या फिर एक्सक्रीटा से, ठीक है। तो ये रैट्स एंड माइस ठीक है। उसके बाद कंट्रोल मेजर्स ऑफ रोडेंट्स, तो रोडेंट्स के जो कंट्रोल मेजर्स है उसमें सबसे पहला है trapping, smoking, flooding of rat burrows and hunting help in reducing rodent population. तो रैट्स को ट्रैप, ट्रैप्स यूज़ किए जाते हैं रैट्स के लिए, जनरली स्मोकिंग की जाती है या फिर जो बरोज होते हैं रैट्स के उसको वाटर से फिल किया जाता है या फिर हंट किया जाता है, ठीक है। तो उसके वजह से जो है कंसिडर कंसिडरेबल अमाउंट में जो है रैट को कंट्रोल किया जा सकता है। उसके बाद जो है मेंटेनिंग पॉपुलेशन ऑफ कैट्स, तो जहाँ बहुत ज़्यादा इंसिडेंस है रैट्स का तो वहाँ पे क्या करना है कि कैट्स को, कैट्स का पॉपुलेशन मेंटेन किया जाता है, क्योंकि कैट्स जो है वो जनरली रैट्स पे फीड करती है। Use of rodenticide such as zinc phosphide, warfarin और ब्रोमाडायोलोन, तो अलग अलग रोडेंटिसाइड्स का यूज़, यूज़ किया जाता है रोडेंट कंट्रोल के लिए, जैसे जिंक फॉस्फाइड, वारफारिन या फिर ब्रोमाडायोलोन। उसके बाद जो है बेटिंग टेक्निक यूज़ की जाती है। Two percent bait is use to kill rats, तो टू परसेंट बेट जो है यूज़ किया जाता है रैट्स को किल करने के लिए। तो ये जो टू परसेंट बेट जो है ये प्रिपेयर किया जाता है two gram zinc phosphide and ninety eight gram of bait, okay. तो बेटिंग टेक्निक से क्वेश्चन आ सकता है कि in baits what is used, तो two percent bait is prepared from two gram zinc phosphide and ninety eight gram of bait. तो बेट में क्या होता है, जनरली चिकपी फ्लोर या फिर व्हीट फ्लोर या फिर कुक्ड राइस जो होता है उसका यूज़ किया जाता है एंड वेजिटेबल ऑयल, ठीक है। तो ये vegetable oil and wheat flour या फिर चिकपी फ्लोर उसको मिक्स करके उसमें two gram zinc phosphide use करके उसका बेट प्रिपेयर किया जाता है। तो baiting technique also is helpful for rodent control.
आप सब लोगों के लिए एक खास न्यूज़, अगर आप NABARD में जाने की सोच रहे हैं या फिर आपको कोई भी डाउट है NABARD को लेकर, तो इस 16 जून को ऑलिव बोर्ड एक फ्री सेशन करा रहा है डॉक्टर एम के ढिंगरा के साथ। इन्होंने 30 साल से ऊपर NABARD डिपार्टमेंट में एज ए जनरल मैनेजर काम किया है। इनका सेशन बिल्कुल फ्री है। आप आज ही नीचे दी गई लिंक से जाकर रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो क्लियर हो जाएगा।
रोडेंट्स के जो है इंपॉर्टेंट स्पीसीज कौन से कौन से हैं, तो ये ध्यान में रखिए क्योंकि कभी कभी आ जाता है नाम से पूछ लेता है कि which of the following house rat या फिर brown rat, Indian mole rat, तो ध्यान में रखिए। सबसे पहले जो है हाउस रैट, तो हाउस रैट जो है वो है Rattus rattus, rural and urban residential areas, या कहाँ पाया जाता है हैबिटेट उसका rural and urban residential area है। हाउस रैट तो हाउस में ही पाया जाता है जनरली। उसके बाद जो है हाउस माउस, तो हाउस माउस जो है Mus musculus, warehouse and godowns, तो वेयर हाउस और गोडाउंस में पाए जाते हैं। ब्राउन रैट जो है रैटस नॉर्वेजिकस, तो रैटस नॉर्वेजिकस ये सीवर्स में पाए जाते हैं, ठीक है, जो जहाँ से हमारा घर का जो सीवेज एंड स्लज निकलता है वहाँ पे अगर सीवर्स पे आपको रैट्स दिख रहे हैं तो होते हैं brown rat. Generally railway station में वगैरह भी आपको ये ब्राउन रैट्स देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद जो है Indian mole rat, Bandicota bengalensis, store houses, ware stores, warehouses and godowns and crop fields. तो इंडियन मोल रैट, इसका नाम ध्यान में रखिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है, कभी कभी आ जाता है what is the scientific name of Indian mole rat या which of the following is Indian mole rat, तो बंडीकोटा बेंगालेंसिस, ठीक है। उसके बाद जो है Indian gerbil, Tatera indica, crop fields और ग्रास, ग्रासलैंड्स इसका हैबिटेट है। Indian crested porcupine, Hystrix indica, orchards and tuberous crops near hills, ठीक है। मैंने बताया जैसे नियर हिल्स के जो है ट्यूबरस क्रॉप्स को जनरली फीड करते हैं। स्क्वीरल्स जो है फम, फनाम्बला स्पीसीज प्लांटेशंस इसका हैबिटेट है, ओके। उसके बाद जो है बर्ड्स, सेकंड कैटेगरी है बर्ड्स। तो बर्ड्स में myna, crow, woodpeckers, pigeons, owls, kites, black drongo are mostly found damaging crops in field. तो ये कुछ बर्ड्स हैं जो जनरली फाउंड, फाउंडेड है, जनरली पाए जाते हैं जो डैमेज करते हैं क्रॉप्स को। तो they are very harmful since they feed on maturing grains. तो ये मैच्योरिटी पे जो ग्रेन्स आते हैं उस पर फीड करते हैं, इसके वजह से ये बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो जाते हैं, ठीक है। Birds are important pest in field specially when the crop is at milky stage. Milky stage पे ही ज़्यादा डैमेज करते हैं, ठीक है। बर्ड जो है इनको इंपॉर्टेंट पेस्ट कब कंसिडर किया जाता है, मिल्की स्टेज पे जब क्रॉप होता है तब। उसके बाद they damage the crops like sorghum, sunflower, pulses, fruits etcetera. तो बर्ड जो है वेरियस क्रॉप्स पे फीड करते हैं, ठीक है, फ्रूट्स पे या फिर पल्सेस पे, जो प्लांटेशन क्रॉप्स है उस पर भी बर्ड्स फीड करते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है फ्रूजीवर्स और ग्रेनिवर्स बर्ड्स, तो फ्रूजीवर्स मतलब जो ऐसे बर्ड्स जो फ्रूट्स पे फीड करते हैं एंड ग्रेनिवर्स मतलब ऐसे बर्ड्स जो ग्रेन्स पे फीड करते हैं। तो फ्रूजीवर्स जो है जनरली वो बेरीज या फिर फ्रूट्स पे फीड करते हैं। तो फ्रूजीवर्स फ्रूजीवर्स बर्ड्स में भी consider as pest in orchards. तो कौन से बर्ड्स को ऑर्चर्ड के पेस्ट कह सकते हैं, तो फ्रूजीवर्स बर्ड्स को कह सकते हैं। उसके बाद जो है ग्रेनिवोरस, तो अ ग्रेनिवोर ईट्स ग्रेन्स और seeds primarily, they are they also feed on spilled grains in field. तो ग्रेनिवोरस ऐसे बर्ड्स होते हैं वो ग्रेन्स और सीड्स पे फीड करते हैं जनरली, एंड स्पिल्ड ग्रेन्स मतलब ऐसे जो मैच्योरिटी पे आज आए हुए होते हैं या फिर कुछ शैटर्ड हो जाते हैं ग्रेन्स, उस पर भी फीड करते हैं कौन, ग्रेनिवोरस, ठीक है। तो some commonly found birds which are pest, तो rose ring parakeet Psittacula krameri, house sparrow Passer domesticus, house crow Corvus splendens, peacock Pavo cristatus, black drongo king crow Discrurus adsimilis, pigeon Columbia Columba livia, bee eaters Merops orientalis. ये कुछ बर्ड्स के बर्ड्स के स्पीसीज हैं जो पेस्ट होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है methods employed to scare birds. तो कुछ मेथड्स जो है बर्ड्स को डराने के लिए या फिर रिपेल बर्ड्स के लिए, रिपेलिंग के लिए यूज़ की जाती है। तो सबसे पहला जो है वो बर्ड्स स्केयरर्स। तो bird scarers produce loud noise. The explosion, uh, sound is from acetylene gas that is generated when the calcium carbide comes in contact with water. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान में रखिए। बर्ड स्केयरर्स जो है, uh, ऐसे डिवाइस होते हैं जो लाउड नॉइस प्रोड्यूस करते हैं एंड उसमें जो एक्सप्लोजन साउंड होता है बर्ड स्केयरर्स में, तो वो क्यों होता है? एसिटिलीन गैस जो है वो जनरेट हो, होती है वहाँ से। तो बर्ड्स को, ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कभी, एक्सप्लोजन साउंड जो है वो एसिटिलीन किस गैस की वजह से प्रोड्यूस होता है? तो एक्सप्लोजन साउंड जो है वो एसिटिलीन गैस की वजह से प्रोड्यूस होता है बर्ड्स स्केयरर्स में, ठीक है। Colored ribbons or reflective tapes are tied to bamboo poles surrounding the field and usually it is tied 1 feet above the canopy of crop. Chemicals used to repel birds, birds or kill birds are known as avicides. तो avicides ऐसे केमिकल्स होते हैं जो बर्ड्स को रिपेल करने के लिए यूज़ किए जाते हैं या फिर किल करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। Anthraquinone, D R C one three three nine, Aviritol, chloralose, ये कुछ एविसाइड्स हैं, ध्यान में रखिए। Eliminate sources of water and food, remove nest. अगर को, कोई पेड़ है उस पर अगर नेस्ट है तो उसको रिमूव करिए, या फिर जो वाटर और फूड का सोर्स है अगर फील्ड में तो उसको भी हमको हटा देना है ताकि वहाँ पे बर्ड्स आ ना सके। तो ये कुछ ये डिवाइस है, ठीक है, बर्ड्स को भगाने के लिए यूज़ की जाती है। एंड ये तो ट्रेडिशनल मेथड है, सभी को पता होगा। जनरली ऐसे बाम्बू और ग्रास से ऐसे उसको एक कपड़े पहना दिए जाते हैं ताकि ऐसे लगे कि वहाँ पे कोई है, तो उसके वजह से बर्ड्स भाग जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है प्राइमेट्स, थर्ड कैटेगरी है प्राइमेट्स। तो primates, among primates lemurs and monkeys, macaques and langurs are largely vegetarian and feeds on leaves, buds, flower, fruits. Vegetarian nature of their diet makes them potentially destructive to crops and orchards. तो प्राइमेट्स में जनरली मंकीज, मंकीज, लंगूर्स जो है वो आते हैं। तो ये मंकीज का तो डैमेज सबको पता है, वो क्या करते हैं, फीड करते हैं लीव्स पे, बर्ड्स पे, फ्लावर्स पे, फ्रूट्स पे। तो जनरली बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं मंकीज़ या फिर जो प्राइमेट्स कहते हैं उसको। वेजिटेरियन नेचर, इनका वेजिटेरियन नेचर होता है, उसके वजह से क्या होता है, potentially destructive to crops and orchards. तो ऑर्चर्ड्स में ज़्यादा ये डैमेज करते हैं। उसके बाद जो है अंगुलेट्स, तो अंगुलेट्स में सबसे पहला है वाइल्ड बोर्स। तो वाइल्ड बोर्स मतलब जंगली सुअर। They cause damage to crops and forestry by destruction of nursery beds, uprooting of young plants and stripping of bark of trees. They have become agricultural pest due to destruction of their natural habitat. तो जंगली, अ, सुअर जो होते हैं, वाइल्ड बोर्स जो होते हैं, या फिर वाइल्ड पिग भी कह सकते हैं इसको, तो देख वो कैसा डैमेज करते हैं क्रॉप्स को। अ, डिस्ट्रक्शन ऑफ नर्सरी बेड, जो नर्सरी बेड्स होते हैं ना उसको डिस्ट्रक्ट कर देते हैं, अपरूट कर देते हैं। जो यंग छोटे छोटे सैपलिंग्स या फिर प्लांट्स होते हैं, सीडलिंग, उसको अपरूट कर देते हैं। Stripping of bark of trees, जो ट्रीज़ की बार्क्स होती है ना उसको स्क्रैप कर देते हैं, ठीक है। ये एग्रीकल्चर पेस्ट क्यों है? क्योंकि destruction of their natural habitat, ठीक है, नेचुरल हैबिटेट उनका डिस्ट्रक्ट होने की वजह से वो एग्रीकल्चरल, अ, क्रॉप्स पे ज़्यादा आने लगे हैं अभी। तो ये है वाइल्ड बोर्स। उसके बाद जो है antelope. Among antelopes, the black buck and the chinkara and the four-horned antelope damage browsing crops, fruit trees and forest transplant. Considerable damage to bark is also caused during the process of rubbing horns against the stem. Antelopes में जनरली जो बारहसिंगा होता है या डियर्स होता है, हिरण होता है, वो आते हैं। तो ये क्या करते हैं कि फ्रूट ट्रीज या फिर, अ, जो क्रॉप्स होते हैं उस पर फिट करते हैं, या फिर ट्रांसप्लांट होते हैं फॉरेस्ट, अ, जैसे फॉरेस्ट एरिया अगर फील्ड से पास में हो तो वहाँ पे भी ये डैमेज करते हैं। इनका ज़्यादा से ज़्यादा डैमेज किसके वजह से होता है? इनके जो हॉर्न्स होते हैं वो ऐसे बार्क्स होती है ट्रीज़ की, तो उस पर ऐसे, अ, अपने जो सींग होते हैं उनके या जो हॉर्न्स होते हैं उससे वो डैमेज करते हैं स्टेम्स को। तो जैसे एंग-, अंगुलेट्स में एलिफेंट्स आते हैं एंड अगेन, अ, फॉक्स, फॉक्स आता है। तो इनका जो कंट्रोल के लिए जनरली जो है फार्मर्स यूज़ करते हैं जो वायर्स होते हैं, अ, वायर फेंसिंग्स जो होती है, जो तार की फेंसिंग्स होती है जिसमें करंट दौड़ता है, ठीक है, ऐसी, अ, फेंसिंग्स जनरली इनके कंट्रोल के लिए यूज़ की जाती है। अम, जनरली जो वाइल्ड बोर्स के कंट्रोल के लिए यूज़ की जाती है, बहुत से फार्मर्स यूज़ करते हैं। उसके बाद जो है लैगोमॉफ्स, तो लैगोमॉफ्स जो है फिफ्थ कैटेगरी है क्लासिफिकेशन की, तो उसमें आते हैं हेयर्स एंड रैबिट्स। तो मैंने पहले कहा था कि रोडेंट्स में रैबिट्स नहीं आते हैं, तो रैबिट्स रोडेंट्स में क्यों नहीं आते हैं? क्योंकि रोडेंट्स में जो है टू पेयर, टू इंसीजर्स होती है, मतलब उनमें सिर्फ दो इंसीजर दांत होते हैं। एंड रैबिट्स में जो है चार इंसीजर टीथ्स होते हैं। तो उसके वजह से रैबिट्स और रोडेंट्स अलग-अलग कैटेगरीज में आते हैं। ध्यान में रखिए कि, अ, अगर आपको कोई बोले कि रोडेंट्स में रैबिट्स भी आता है तो आपको बोलना ही नहीं, रैबिट्स रोडेंट्स में नहीं आता है, ठीक है। तो रैबिट्स या फिर हेयर्स जो है they are nocturnal, graze mainly on grasses, herbs, scrubs, bulbs, roots, barks etcetera. Instances of becoming are widely known, ठीक है। तो, अ, they do considerable damage to crops like wheat, barley, jowar, maize, fruits, vegetable. They also browse on young trees, fruits and forest. तो रैबिट जनरली जो है हर्ब्स, ग्रासेस, श्रब्स, जो रूट क्रॉप्स जैसे कैरेट या फिर टर्निप्स, ऐसे क्रॉप्स पर ज़्यादा फीड करते हैं। तो ये था, तो ये थे कुछ, अ, वर्टिब्रेट, अ, पेस्ट्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। एंड आपको, एंड आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। Thank you.